तो लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और यहाँ पर किस तरीके से लोगों का हुजूम जुड़ा हुआ है, क्योंकि हर कोई जानना चाहता है, देखना चाहता है वो आखिरी झलक lata mangeshkar जी की, जो कि अब हमारे बीच में नहीं रही है, लेकिन सुरों की सरताज जो कि पिछले 80 साल से यानी कि 8 दशक से अपनी आवाज के जरिए लोहा हर जगह उन्होंने मनवाया और ऐसे में हर कोई उनकी आखिरी झलक देख लेना चाहता है। इसके साथ ही जो तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, हर कोई आमो खास हर कोई इस आ, अंतिम यात्रा में शिरकत करता हुआ और यहां से सीधा जो उनकी अंतिम यात्रा है वो शिवाजी पार्क तक पहुंचेगी। 2 घंटे का ये पूरा का पूरा कार्यक्रम रहेगा, अंतिम यात्रा रहेगी और उसके बाद वहां पर मुख्यमंत्री मौजूद रहेंगे, इसके साथ ही प्रधानमंत्री मौजूद रहेंगे जो कि अंतिम विदाई देते हुए नजर आएंगे। lata mangeshkar जो कि पिछले कई दिनों से लगातार ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती थी, उनका इलाज लगातार जारी था, बीच में उनकी स्थिति में सुधार भी हुआ था, स्टेबल हुई थी उनकी तबीयत, लेकिन उसके बाद 4 दिन पहले अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी, फिर वेंटिलेटर पर शिफ्ट किया गया। लेकिन कल रात से लगातार जो खबरें सामने आ रही थी और पूरा देश दुआ कर रहा था, क्योंकि इस पल को, इस दिन को कोई भी देखना नहीं चाहता था, ये खबर नहीं सुनना चाहता था कि लता जी अब हमारे बीच में नहीं रही। लेकिन अब ये अंतिम सफर की तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें सैकड़ों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं, भावभीनी श्रद्धांजलि देते हुए नजर आ रहे हैं। अपने अपने तरीके से हर कोई लता जी को याद कर रहा है। पिछले 80 सालों से संगीत की दुनिया में वो सक्रिय रही। हालांकि 13 साल की उम्र में उन्होंने जिस तरीके से संगीत में अपने करियर की शुरुआत की, क्योंकि कहा यह जाता है कि 5 भाई बहनों में सबसे बड़ी बहन यही हैं और ऐसे में अपने पूरे परिवार का ध्यान खुद ही रखती थी और संगीत की शिक्षा उन्होंने अपने पिताजी से ली और उसके बाद जिस तरीके से एक के बाद एक बड़े-बड़े मुकाम वो हासिल करती नजर आई। लेकिन आज भी, आज भी जब भी उनकी सुबह की शुरुआत होती थी तो वो अपने संगीत के रियाज से ही शुरुआत करती थी, लेकिन जैसे ही तबीयत बिगड़ती हुई नजर आती थी उसके बाद से लगातार उन्होंने रियाज को पूर्ण विराम लगा दिया, अपनी तबीयत पर ज़्यादा ध्यान दिया। लेकिन पिछले कई दिनों से लगातार उनकी तबीयत जो कि नासाज नजर आ रही थी और ऐसे में ये दुखद खबर हम सभी के बीच में आज सुबह आठ बजकर बारह मिनट पर उनका निधन हुआ। और प्रीति, जो लगातार हम तस्वीरें देख रहे हैं, इन तस्वीरों से साफ जाहिर है कि हिंदुस्तान की वो आवाज़ जिसके जरिए हर घर में एक मुस्कुराहट सामने आती थी, हर कोई अपने आप को एक जुड़ा हुआ महसूस करता था, क्योंकि लता दी एक बेटी के तौर पर, एक महिला के तौर पर, एक माँ के तौर पर हर किसी से अपने आप को कनेक्ट करती थी। लेकिन आज वो आवाज़ ज़रूर दब गई हो, लेकिन अनंत काल के लिए lata mangeshkar जी आज अपनी आवाज़ के जरिए ही पीढ़ियों तक याद रहेंगी।
इतना ही नहीं, सिर्फ मुस्कुराहट ही नहीं, चाहे देशभक्ति का जज्बा हो या फिर प्यार के प्रति इजहार करना हो, इकरार करना हो या फिर इनकार करना हो, उनके गानों में हर वो रंग आपको दिख जाएगा और उस गाने में, उस रंग में रंगी हुई लता जी की आवाज आपको मिल जाएगी जिसका कोई मुकाबला नहीं है।
आज भी वो गाने इतने ही सटीक और इतने ही यकीनी तौर पर कह सकती हूँ कि फबते हैं लोगों पर अगर वो उन गानों को दोहराएं या फिर उनको गुनगुनाएं। और यही खासियत है उनकी, यही उनकी शख्सियत की बड़ी पहचान है कि जितनी बड़ी कलाकार थी वो अपने सिंगिंग में, प्लेबैक सिंगिंग में lata mangeshkar जैसा ना कोई था, ना है, ना होगा। ये बात 200% कही जाए तो सही है। वो इसलिए क्योंकि एक तपस्या के तौर पर उन्होंने अपने संगीत को लिया और जो लोग उन्हें जानते हैं, अभी जावेद साहब के साथ वो बातचीत कर रही थी जब उनका अस्सीवां बर्थडे था, तब वो उनसे मिली थी। वो शाम को आप हमारा वो पूरा इंटरव्यू देखेंगे भी, उसमें वो ये कह रही थी कि मैंने अपने संगीत को साधना के तौर पर लिया, वो साधना जो वो हर दिन सुबह उठकर करती थी और जब कोई गीत उन्हें ऑफर होता था तो वो उस गीत को ऐसे गाती थी कि जैसे कोई पहला गीत गाने जा रही हैं। और यही उनकी सफलता का सबसे बड़ा मूल मंत्र भी था। और आज उनकी इस यात्रा का अंतिम पड़ाव, जिसकी तस्वीरें हम रितिका देख रहे हैं, जहां पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि देने के लिए बहुत सारे लोग जुटे हुए हैं, जिसमें कई नामचीन चेहरे हैं, कई ऐसे चेहरे हैं जिन्हें कोई नहीं जानता, लेकिन lata mangeshkar के को लेकर, उनके गए, गाए गए गानों को लेकर इन सब के दिल में जो भावना है वो सबके मन में बराबर है, ये मैं कह सकती हूँ। और साथ ही साथ अंतिम संस्कार की जो यात्रा का जो सिलसिला है वो बमुश्किल मेरे ख्याल में 10 मिनट और लगेगा जब शिवाजी पार्क में रितिका पहुंचेगा और देखिएगा कि फिर एक नया जो जनसमूह है वो यहाँ पर नजर आएगा, क्योंकि पहले से ही लोग इंतजार कर रहे हैं और कुछ लोग उस काफिले के साथ यहाँ पर पहुंच रहे हैं। और पंच तत्व में विलीन होने की उन तस्वीरों को जो लता दी की अंतिम तस्वीरें बन जाएंगी, उन्हें अपने मोबाइल से, अपनी आंखों से हमेशा हमेशा के लिए कैद कर लेना चाहता है।
और पिछले कई सालों से, पिछले कई दशकों से इसी तरीके से प्यार सम्मान हर कोई लता दी को देता हुआ नजर आया और ऐसे में अपूर्णीय क्षति, जिस क्षति को पूरा नहीं किया जा सकता है, आज हर कोई lata mangeshkar जी की उस तस्वीर को, उन गानों को याद कर रहा है। अपने जहन में लगातार वही तस्वीर निकलकर सामने आ रही है जिसके जरिए lata mangeshkar जी ने हर जगह अपनी पहचान बनाई। और बहुत कम लोग जानते हैं कि गायिका के साथ-साथ एक वो संगीतकार भी थी, उनका खुद का एक होम प्रोडक्शन भी था जिसके बैनर तले एक फिल्म भी उन्होंने बनाई थी। लेकिन और लेकिन फिल्म के जरिए ही, गानों के जरिए ही जिस तरीके से उन्हें नेशनल अवार्ड मिला, उसके बाद से ही लगातार lata mangeshkar ने उस विभाग में भी, उस वर्ग में भी अपनी एक रुचि कायम रखी। और ऐसे में अब जब लता जी अब हमारे बीच में नहीं रही है, हर वो तस्वीर हर किसी के जहन में उभर कर सामने आ रही है जिसके जरिए हर कोई अपने आप को एक जुड़ा हुआ महसूस करता था एक आम नागरिक के तौर पर। और आज शाम साढ़े छह बजे उनका अंतिम संस्कार होगा। अंतिम यात्रा की हर एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से लोगों का जमावड़ा यहाँ पर जुटा हुआ है, इस अंतिम यात्रा में शामिल हो रहा है। हर कोई वो आखिरी झलक पा लेना चाहता है। और जब इस अंतिम यात्रा की शुरुआत हुई, वो तस्वीर भी आपने देखी।
मधुबाला, नरगिस, साधना, ये वो दौर की कलाकार हैं, अदाकारा हैं जिनके बारे में कहा जाता था कि लता जी की आवाज़ ना होती तो शायद वो मकाम, वो दर्जा ना मिला होता इन अभिनेत्रियों को। लेकिन वो दर्जा तब और ज़्यादा एक तुलनात्मक अध्ययन के तौर पर देखा जाता है जब वही वक्त बदलता है और दूसरी से तीसरी पीढ़ी में प्रवेश करता है भारत, और तब माधुरी दीक्षित और उसके साथ तमाम वो चेहरे सामने आते हैं जिसमें काजोल शामिल है, जिसमें प्रियंका चोपड़ा शामिल है, उनको भी आवाज देती है। प्रीति जिंटा का भी नाम उनमें शामिल है रितिका, और उन आवाजों पर भी वो इतना सटीक बैठता है कि कोई यकीन ही नहीं कर सकता कि ये वही आवाज है जो मधुबाला के लिए गाई गई थी और वही आवाज है जो माधुरी दीक्षित के लिए। मैं सीधे रुख कर लेती हूँ, मेरे साथ श्रेया बनी हुई है शिवाजी पार्क से। शिवाजी पार्क में तैयारियां पूरी और लगता है कि बहुत कम वक्त रह गया है श्रेया जब उनके पार्थिव शरीर को यहाँ लाया जाएगा।
देखिए, तकरीबन जहां तक जानकारी मिल रही है 10 मिनट का और वक्त है जिसके बाद उनका जो पार्थिव शरीर है वो शिवाजी पार्क पहुंच जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ भी जो तैयारियां हैं वो पूरी तरीके से हो गई हैं। हर जगह आपको lata mangeshkar की बड़ी-बड़ी तस्वीरें जो है वो नजर आएंगी। देखिए, बड़े से बड़ा अधिकारी से लेकर आम आदमी, सारे लोग जो है वो यहाँ पर lata mangeshkar के पार्थिव शरीर का जो है वो इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि सारे लोग चाहते हैं कि एक बार जो है स्वरों की मलिका जो lata mangeshkar है उनके आखिरी दर्शन जो है वो लोग कर दे। आप देख सकते हैं किस तरीके से जो पंडित हैं वो लगातार जो है वो तैयारियां कर रहे हैं। मुखाग्नि की जो पूरी तैयारियां हैं वो हो गई हैं, पोस्टर्स लग गए हैं जहां पर उनका पार्थिव शरीर रखा जाएगा। उस बेड को जो है वो पूरी तरीके से फूलों से सजा दिया गया है, सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। जो आम आदमी है वो भी जो है लगातार वो चाहता है कि एक बार जो है सिर्फ, अ, lata mangeshkar की जो चेहरा है वो उन्हें देख ले, क्योंकि देखिए lata mangeshkar एक बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने, अ, जो गायकी है उनकी उससे एक अलग पहचान बनाई है, बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक अलग नाम दिया है। वहीं बड़े से बड़ा जो अधिकारी है वो भी यहाँ पर पहुंचा है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार ने पूरे राज्य में सोमवार यानी कल को एक दिन का शोक दिया है। साथ ही साथ पब्लिक हॉलिडे की जो है वो घोषणा की है। साथ ही साथ इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स के ज-, जरिए जो है वो पूरी सलामी जो है वो lata mangeshkar को दी जाएगी। lata mangeshkar एक भारत रत्न जो है वो उन्हें मिला था, तो पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ जो है उद्धव ठाकरे का पूरा परिवार यहाँ मौजूद होगा। साथ ही साथ, अ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी जो है वो किसी भी वक्त जो है वो यहाँ आ सकते हैं और पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ जो है lata mangeshkar को पंचतत्व में लीन कर दिया जाएगा। देखिए, उनका जो काफिला है वो भी आप देख रहे हैं कि कितने सारे जो फैंस हैं, जो उनके दर्शक हैं, वो उनकी आखिरी तस्वीरें जो है वो देखना चाहते हैं। जो भीड़ है वो काफी ज्यादा है क्योंकि उनका, उनकी जो गायकी है वो लोगों के दिल में बसती है। वहीं उनका ऐसे चले जाना जो है लोग अभी भी उस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन लगातार आप तस्वीरें देख सकते हैं किस तरीके से जो शिवाजी पार्क है यहाँ पर पूरी जो तैयारियां हैं वो हो गई हैं, सिक्योरिटी जो है वो बढ़ा दी गई है। साथ ही साथ इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स ने भी जो पूरी तैयारियां हैं, जो पूरा शो के पहले जो प्रैक्टिस होती है वो हो गई है। तो किसी भी वक्त हम ये कह सकते हैं कि lata mangeshkar का जो पार्थिव शरीर है वो शिवाजी पार्क पहुंच सकता है, जिसके बाद जो है वो मिलिट्री ऑनर के जरिए जो है lata mangeshkar को राष्ट्रीय सम्मान दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर शिवाजी पार्क में तैयारी हो गई है। सारे लोग जो हैं अपनी नजरें गड़ाकर यहाँ पर रुके हैं। शिवाजी पार्क में तैयारियां हो गई हैं, पुलिस प्रोटेक्शन बढ़ा दिया गया है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कोरोना नियम जो गाइडलाइंस हैं उनका भी पालन किया जा रहा है। ज्यादा लोगों को इस पूरे समारोह में जो है वो मौजूद होने की उपस्थिति नहीं दी जाएगी। नरेंद्र मोदी जी भी पहुंच रहे हैं, तो सिक्योरिटी को जो और भी बढ़ा दिया गया है। लेकिन खास तौर पर किसी भी वक्त जो lata mangeshkar का पार्थिव शरीर है वो शिवाजी पार्क।